BANKING BLOG के एक नए सेशन में मैं शशि आपका फिर से स्वागत करता हूँ। आज एक नया नोटिफिकेशन आया है इंश्योरेंस सेक्टर से, the new india assurance company, ठीक है, NIACL का ये एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर यानी कि एओ का, जनरलिस्ट कैडर का ये वैकेंसी है। आइए देखते हैं सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट, कितना सीट्स है, तीन सौ, इसमें तीन सौ सीट्स दिया हुआ है, और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या एज है, और प्रीवियस ईयर का कट ऑफ सबसे इंपॉर्टेंट है। लास्ट एग्जाम 2018 में हुआ था, ठीक है, तो उसका क्या कट ऑफ गया था, किस तरह से आपको प्रिपरेशन करना चाहिए, कैसे आप इसका प्रिपरेशन कर सकते हैं, कितना नंबर चाहिए आपको प्री और मेंस में, सारा कुछ इस वीडियो के में आपको मिल जाएगा। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे के बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट का बात करेंगे, क्या-क्या इंपॉर्टेंट डेट। तो सबसे पहले वैकेंसी है, देखिए वैकेंसी आपका 300 टोटल है, जिसमें कि एससी का 46, एसटी का 22, ओबीसी 81, ईडब्ल्यूएस 30, टोटल यूआर का 121, ठीक है। और ये आपका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 1 सितंबर से स्टार्ट हो रहा है, 1 से 21 सितंबर तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। फेज 1 जो आपको अक्टूबर में है, डेट स्पेसिफिक नहीं है। फेज 2 आपका नवंबर में, phase 2 objective plus descriptive है, आगे हम बताते हैं एग्जामिनेशन का पैटर्न। चलिए salary पे फोकस करते हैं। बेसिक पे है thirty two seven ninety five, लगभग ये आपका 65 से 70 के बीच में आपको आ, के यानी हज़ार के बीच में आपको salary देखने को मिलेगा, ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली 60 के यहाँ पे लिखा गया है और अदर बेनिफिट्स अलग हैं। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो ध्यान दीजिए बहुत ही अच्छा एजुकेशन क्वालिफिकेशन का आप ध्यान से देखिए डेट, ये डेट दिया गया है कि 30 सितंबर 30/9/2021 तक जिनका ग्रेजुएशन हो गया है उनके लिए है। तो ये बहुत अच्छा डेट हम मानेंगे, ये पहल। बाकी एग्जामिनेशन में जिस जिस समय नोटिफिकेशन निकलता है उसके फर्स्ट तारीख से उन्होंने दे देते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन। बहुत अच्छा ये इनिशिएटिव है, क्योंकि अभी अगस्त तक 24 का है, आज अगस्त 24 है और ये 30/9 को मांग रहे हैं, ठीक है। ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, उनके लिए बहुत प्रॉफिटेबल है जिनका अभी यूनिवर्सिटी का एग्जाम नहीं हुआ है। तो एक मंथ वो टाइम आपको दे रहे हैं कि अगर आपका 30/9 तक हो जाता है तो आपको कोई भविष्य में प्रॉब्लम नहीं होगा। तो मिनिमम क्वालिफिकेशन अगर जो देखें रखा गया है सिक्सटी परसेंट ग्रेजुएशन में और पचपन percent S T S C O B C, S T S C के लिए, ओ बी सी के लिए भी 60% ही। अगर हम लोग एज देखते हैं तो एज में उन्होंने 1/4/2021 एज को मेंशन किया है। ये भी बहुत अच्छा एज आप माने जाएंगे कि जिनका एज अगर कट रहा होगा तो यहाँ से वो उस एज को ठीक है, आप ध्यान से देखिए कितना अच्छा इनिशिएटिव है ये NIACL के द्वारा कि आप अगर एसबीआई का नोटिफिकेशन देख लो या आईबीपीएस का नोटिफिकेशन देख लो, जिस मंथ में वो लाते हैं उसी मंथ का एज भी देते हैं, उसी मंथ का एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखते हैं। इन्होंने एज कितना कम कर दिया, एक चार, यानी जिसका पाँच मंथ जिसका मिस हो रहा था उसका भी उन्होंने टाइम दे दिया। मैक्सिमम थर्टी है, यानी कि ओबीसी तैंतीस साल और एस टी एस सी आपका फोर्टी ईयर। ठीक है, बहुत अच्छा एज का क्राइटेरिया उन्होंने सेट किया है। और ये टोटल आपको एक चार दो हज़ार इक्कीस के रिगार्डिंग आपको मिनिमम एज इक्कीस और मैक्सिमम तीस होना चाहिए, बाकी तैंतीस ओबीसी और चालीस एस टी एस सी। बाकी एग्जामिनेशन पैटर्न अगर प्रीलिम्स का बात करें वही है डिफ़ॉल्ट जो आई बी पी एस का पैटर्न है। इंग्लिश लैंग्वेज थर्टी मार्क्स और बीस मिनट मिलेगा टाइम स्लॉट, इंग्लिश में ही होगा। रीजनिंग है जो थर्टी फाइव और मैथ थर्टी फाइव, यानी कि सौ नंबर का एग्जाम होगा और साठ मिनट आपको मिलेगा एक आवर। ठीक है, वो डिफ़िकल्ट डिफ़ॉल्ट IBPS पैटर्न है ये। उसके बाद अगर मेंस का हम लोग बात करें तो देखिए मेंस में क्या पैटर्न रखा गया वो इंपॉर्टेंट है, उसको ध्यान से आप लोग देखेंगे। तो मेंस में इन्होंने बताया कि आप मेंस में रीजनिंग आपको पचास नंबर का मिलेगा, आपका चालीस मिनट टाइम होगा। इंग्लिश आपका पचास नंबर का होगा, चालीस मिनट टाइम होगा। जीए आपका पचास नंबर का होगा, तीस मिनट टाइम होगा। और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आपका पचास नंबर का होगा, आपका चालीस मिनट टाइम। ठीक है, तो ये आपका क्राइटेरिया सेट किया गया है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब डिस्क्रिप्टिव देखिएगा, डिस्क्रिप्टिव है थर्टी मिनट का डिस्क्रिप्टिव है और इसमें आपको थर्टी नंबर का मैक्सिमम नंबर होगा, जिसमें कि एक लेटर राइटिंग दस नंबर का, ऐसे बीस नंबर का आपको, यानी एक क्वेश्चन लेटर राइटिंग और एक और एक ऐसे लिखना, टोटल आपको तीस मिनट दिया जाएगा और तीस नंबर का वो होगा। एक candidate shall be required to qualifying descriptive, descriptive में क्वालिफाइंग होना है लेकिन उसका नंबर not quant count नहीं होगा। इंटरव्यू के लिए या फाइनल सिलेक्शन के लिए डिस्क्रिप्टिव का नंबर काउंट नहीं होगा। ये बहुत अच्छा है, आपको सिर्फ मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर लाना है डिस्क्रिप्टिव में और उसका नंबर ऐड नहीं होगा। यानी जो भी आपका रिजल्ट तैयार होगा, ठीक है, वो किस बेसिस पे तैयार होगा, बस इसी बेसिस पे तैयार होगा दो सौ नंबर पे। दो सौ नंबर पे ही आपका रिजल्ट बनेगा फाइनल। अब बात करते हैं previous cutoff का कि प्रीवियस जो दो हज़ार अठारह में एग्ज़ाम हुआ था उसका आखिर कट ऑफ क्या था। ठीक है, तो आइए देखते हैं प्रीवियस एग्जाम दो हज़ार अठारह में कट ऑफ क्या रखा गया था। तो अगर आप ध्यान से यहाँ देखेंगे, हम तीनों चीज़ लेके आए, सेक्शनल लेके आए, प्रीलिम्स का कट ऑफ लेके आए और आपका मेंस का भी कट ऑफ है। तो आप ध्यान से देखिएगा कि उस समय कंपनी सेक्रेटरी का भी पोस्ट था, लीगल का भी पोस्ट था, फाइनेंस अकाउंट का भी पोस्ट था और जर्नलिस्ट का भी पोस्ट था। यहाँ सिर्फ अभी जर्नलिस्ट का पोस्ट आया है। तो जर्नलिस्ट का अगर एससी का कट ऑफ देखेंगे सत्तर था और ये सौ में बात हो रहा है।
ओबीसी का सिक्स सेवेंटी फाइव था, यूआर का एट्टी था, ठीक है। बाकी का आप लोग कैटेगरी का देख सकते हैं, एसटी का सिक्सटी वन था। तो ये था सौ में, जो कि ईजिली गेटेबल है अगर आपका इंग्लिश थोड़ा बहुत ठीक ठाक है। इंग्लिश में अगर आप पंद्रह प्लस नंबर ला रहे हैं तो आप ईजिली ये स्कोर सेवेंटी फाइव या एट्टी ईजिली कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेक्शन कट ऑफ भी आप ध्यान से देखिएगा, सेक्शन कट ऑफ क्या था। सेक्शनल कट ऑफ था, अगर आप सेक्शनल कट ऑफ देखिएगा तो लगभग वही दस के आसपास सब में रहेगा, ठीक है। इंग्लिश में आप देख लीजिए और इम्पोर्टेंट है, इसलिए हम सेक्शनल कट ऑफ दिखाएं कि रीजनिंग का कम है लेकिन इंग्लिश का ज़्यादा है, कंपनी सेक्रेटरी का भी ज़्यादा है, लीगल में भी ज़्यादा है, फाइनेंस में भी ज़्यादा है। तो ये थोड़ा सा आप लोग को देखना होगा कि <clears throat> जर्नलिस्ट का भी यही इसी के आसपास है, आठ नंबर के आसपास है, ठीक है। तो ये सेक्शनल कट ऑफ है। आइए मेंस के कट ऑफ पे देखते हैं। अब ध्यान से देखिएगा मेंस का कट ऑफ, मेंस का कट ऑफ जर्नलिस्ट पे फोकस कीजिएगा। एस सी दो सौ नंबर, ये जो बात हो रहा है दो सौ नंबर पे बात हो रहा है। दो सौ नंबर में एक सौ आठ नंबर कट ऑफ गया था, एस टी ninety five point two five गया था, ओ बी सी एक सौ अठारह पॉइंट टू फाइव गया था, यू आर एक सौ छब्बीस पॉइंट फाइव गया था, ठीक है। और याद रखिए एच आई में कोई भी कैंडिडेट क्वालिफाई नहीं किए थे, और ओ सी ये है और वी आई ये है, विजुअली। अब देखिए मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर, ठीक है, वो भी इम्पोर्टेंट है, उसको भी आप लोग को फोकस करना होगा, इसको आप लोग छोड़ नहीं देंगे। मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर आपका सब्जेक्ट वाइज वो भी आपको ध्यान देना है, वो भी लगभग दस के आसपास है। तो सिर्फ टोटल ओवरऑल पे फोकस नहीं करना है, ठीक है। और डिस्क्रिप्टिव का कट ऑफ भी इम्पोर्टेंट है। डिस्क्रिप्टिव पेपर का जो कट ऑफ था वो कितना देख लीजिए, एक थर्टी में कितना गया था कट ऑफ, तो ओबीसी का पंद्रह, यूआर का पंद्रह, यानी फिफ्टी परसेंट नंबर आपको डिस्क्रिप्टिव में लाना होगा। यानी दोनों क्वेश्चन, पहले तो दोनों क्वेश्चन बनाना ही है किसी हालत में, एक एस से, ठीक है, दोनों क्वेश्चन बनाना है आपको। तो ये आपका ज़्यादा टफ एग्जाम नहीं है, दो सौ में एक सौ बीस नंबर लाना आसान काम है, क्योंकि जीए है। अगर आपका जीए मजबूत है तो आप जीए में ईजिली स्कोर कर सकते हैं। अगर आपको जीए का गूगल मीट क्लास करना है तो आप लोग कांटेक्ट करें इस नंबर पे, ठीक है, जिसका भी बिहार कोऑपरेटिव के लिए क्लास चल रहा है। बहुत इसमें जीए में बैंकिंग अवेयरनेस, करंट अफेयर और स्टैटिक, ठीक है, तीनों चीज़ कराया जाता है गूगल मीट में। और जिस तरह आप लोग फेस टू फेस पढ़ सकते हैं और बहुत ही मिनिमम प्राइस में, ठीक है। तो आप लोग अगर इंटरेस्टेड हैं, अभी B S C B Bihar cooperative के लिए क्लासेस चल रही है, पेड क्लासेस है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग डेमो क्लास में आके एक बार डेमो लेके देख लीजिए कैसा क्लासेस का एक्सपीरियंस है। तो आज के सेशन में इतना ही। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.